kartikey singh Bihar के नवनिर्वाचित मंत्री, कानून मंत्री के ऊपर शिकंजा जो है वो अब कसता जा रहा है। सिर्फ बीजेपी ही नहीं बल्कि भाकपा-माले यानी वामदल जो है वो भी अब आक्रामक हो गई है kartikay singh के मंत्री बनने के ऊपर। देखिए, लगातार ये प्रकरण जो है पिछले 24 घंटों से तूल पकड़ा हुआ है। कार्तिक मास्टर जो कि कुछ ही महीने पहले अभी नवनिर्वाचित एमएलसी बने यानी विधान पार्षद बने, उनके ऊपर ये गंभीर आरोप है कि अपहरण के मामले में वो फरारी हैं, वो फरार चल रहे हैं। कोर्ट उनके खिलाफ अरेस्ट वारंट निकाली है और जिस दिन 16 अगस्त को उनकी कोर्ट में उनको समर्पण करना था, उस दिन उसी समय पर वो बिहार के कानून मंत्री के पद पर शपथ ले रहे थे। सोचिए कितना गंभीर आरोप है। इस पर बीजेपी लगातार हमलावर है और अब ये मामला जो है वो घूमकर भाकपा-माले तक पहुंचा है। साफ शब्दों में वामदल जो है वो ये बात कह रही है कि किसी भी कीमत पर करप्शन और क्राइम के साथ जीरो टॉलरेंस की जो पॉलिसी है बिहार सरकार की, उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़, उसके साथ किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ करने की स्थिति में हम नहीं हैं। घटक दल के रूप में भले ही हम महागठबंधन में हैं, लेकिन जब मामला आएगा इतना गंभीर, इतना संगीन और ऐसा व्यक्ति जिसके ऊपर कई मामलों में आरोप दर्ज है, अभियुक्त बनाया गया है, उसे कैसे कानून मंत्री बनाया जाएगा। तो ये मामला जो है वो अब तूल पकड़ते जा रहा है और भाकपा-माले के राज्य सचिव कुणाल ने नीतीश कुमार और तेजस्वी प्रसाद यादव से अपहरण के एक मामले में नवनियुक्त विधि मंत्री kartikay singh को लेकर जारी विवाद को देखते हुए उन्हें मंत्री पद से हटाने की बड़ी मांग की है। कुणाल का कहना है कि सीएम और डेप्यूटी सीएम यानी उप मुख्यमंत्री दोनों को kartikay singh के मंत्री पद पर बने रहने पर पुनर्विचार करना चाहिए। माले ने कहा है कि ऐसे लोगों के मंत्री पद पर रहने से सरकार की छवि धूमिल होती है। माले ने कहा है कि ऐसे लोगों को मंत्री पद पर रहने से सरकार की छवि धूमिल होती है। भाकपा-माले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को पत्र लिखकर kartikay singh को पद से हटाने की मांग करेगी। माले ने यह भी कहा है कि वह बिहार में कानून व्यवस्था की बेहतरी और न्याय की गारंटी को लेकर प्रतिबद्ध है और जनता की उम्मीदों को लगातार मजबूती से उठाते रहेगी। तो आप सोचिए ये मामला कितना अब गंभीर बन चुका है कि सरकार, नई बनी सरकार, मुश्किल से अभी एक सप्ताह हुआ है इस सरकार को बने हुए और इसमें कानून मंत्री के ऊपर ही इतने गंभीर आरोप, और अब विपक्षी दल जो मुख्य विपक्षी दल बीजेपी है, उसके अलावा सरकार की जो घटक दल है वाम दल माले, उनके द्वारा ये मांग उठाई गई है, बाजाबते चिट्ठी लिखी गई है और उस पत्र में बिहार के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री से यह गुजारिश की गई है कि इस पर तत्काल जितनी जल्द से जल्द हो सके कार्रवाई की जाए और कार्तिक मास्टर को कानून मंत्री के पद से बर्खास्त किया जाए। हालांकि यह मामला जो है वो अब सीएम के संज्ञान में जा चुका है। कल नीतीश कुमार से इस पर सवाल भी मीडिया ने पूछा तो उन्होंने कहा कि उसकी जानकारी नहीं है, लेकिन आरजेडी भी अपने रुख पर अब साफ हो चुकी है। वो कह रही है कि ऐसे किसी व्यक्ति को पार्टी बर्दाश्त नहीं करेगी और मौजूदा सरकार में ऐसे व्यक्ति का मंत्री बनना किसी को भी नागवार जरूर गुजरेगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप बने रहिए NBC24 के साथ। मेरा नाम उदीप तारन है। बहुत बहुत शुक्रिया।